हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल रियल देसी तड़का में स्वागत है। आज मैं यूरा मटर की रेसिपी शेयर करूँगी आप लोगों के साथ, थोड़े से डिफरेंट स्टाइल में, जिससे इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है। तो वीडियो के साथ बने रहिए और वीडियो पूरा देखिए, वरना आप इस मिस कर दोगे कि मैंने क्या क्या इसमें डाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप ऐसी ही रेसिपी और देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस करके ऑल का बटन दबा दीजिए, जिससे मेरे जो भी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन होगा वो आपको मिल जाएगा। ये देखिए, बस जो जैसे मैंने बताया है सेम वैसे ही आप इसको बनाइएगा। ये बहुत ही टेस्टी बनेगा, बहुत यम्मी बनेगा। इसलिए वीडियो के साथ बने रहिए और वीडियो पूरा देखिएगा, वरना आप छोटी छोटी चीज़ों को मिस कर दोगे और फिर आपकी डिश वैसे नहीं बनेगी जैसे बननी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की रेसिपी चूरा मटर को बनाना। चूरा मटर बनाने के लिए सबसे पहले चूरा को धुल करके इस तरह भिगो के रख देंगे। अब इसको साइड में रखेंगे और चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला है। आप चाहो तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हो। ऑयल को गर्म होने देंगे, चेक कर लेंगे कि ऑयल गर्म हुआ कि नहीं। देखिए गर्म हो गया है। अब एक बड़े प्याज को लंबा लंबा इस तरह से कट किया है, पतला पतला, ये डालेंगे। साथ में डालेंगे तो हरी मिर्च को बारीक कट किया, एक मिर्च को लंबा कट किया है इस तरह से। मिर्च जो है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, आपको जितना चाहिए। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है ये गाइस, लेकिन बहुत टेस्टी होता है। यूपी में बहुत फ़ेमस है, यूपी बिहार में चूरा मटर इसको कहते हैं। आप चाहो तो मटर का पोहा भी कह सकते हो। भून लेंगे प्याज और मिर्ची को। बहुत ज़्यादा हमें इसको नहीं पकाना है। अब साथ में ही डालेंगे मटर। ये हरी मटर है। अगर आप फ्रोजन मटर का यूज़ कर रहे हो तो थोड़ा सा पहले प्याज और मिर्ची को फ्राई कर लीजिएगा। थोड़ा सा प्याज और मिर्ची पक जाए, ब्राउन हो जाए हल्का सा, बहुत ज़्यादा लाल ना हो, तब इसमें फ्रोजन मटर डालिएगा। लेकिन अगर आप हरे मटर का यूज़ कर रहे हो तो आप साथ में ही डालिएगा, कुछ सेकंड बाद डाल दीजिएगा, नहीं तो प्याज हमारा जल जाएगा और मटर जो है वो पकेगा नहीं। अब देखिए, अब साथ में ही इनको मिक्स कर लेंगे, फ्लेम को मीडियम करेंगे।
बहुत ही फटाफट से ये बनने वाली रेसिपी है और जब भूख लगी हो और नाश्ते के समय फटाफट से आप इसको बना सकते हो। ठंडियों में तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप हरे मटर का यूज़ करोगे तो ज़्यादा बेटर होगा, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप फ्रोजन मटर भी डाल सकते हो। बस ध्यान रखिएगा कि फ्रोजन मटर जो है थोड़ा सा प्याज और मिर्ची पक जाए तब डालिएगा, क्योंकि वो ऑलरेडी सॉफ्ट होता है। लेकिन अगर आप हरे मटर का यूज़ कर रहे हो तो साथ में ही प्याज और मिर्ची के दो तीन सेकंड बाद ही इसको डाल के पकाएँगे। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। एक चम्मच चीनी, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। एक चम्मच ये मेरा होममेड मसाला है, इसका डिटेल जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। ये डालूँगी। इससे जो टेस्ट आता है ना चूरा मटर का, वो बहुत ही यम्मी हो जाता है, इसलिए इसको ज़रूर डालिएगा। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप एक चम्मच धनिया का पाउडर, एक चम्मच जीरा का पाउडर, आधा चम्मच सौंफ का पाउडर भी डाल सकते हो। उससे एक चम्मच अमचूर, छोटे जो जिस चम्मच से हम खाते हैं इसी चम्मच से आप डाल सकते हो, जैसी भी क्वांटिटी रहे आपकी उसके हिसाब से। अब इन सबको मिक्स कर देंगे। फ्लेम को मीडियम करेंगे और इसको पकने देंगे। अगर ये मसाला आपके पास नहीं है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। उसकी जगह पे आप एक चम्मच धनिया का पाउडर, एक चम्मच जीरा का पाउडर, एक चम्मच आप आमचूर का पाउडर डाल दीजिए। ये मस्ट है गाइस डालना, इसको ज़रूर डालिएगा, स्किप मत कीजिएगा, वरना हमारे चूरा मटर का टेस्ट जो बहुत यम्मी हो जाती है इस मसाले से। अब इसको दो मिनट के लिए पकने देंगे। थोड़ी सी कच्ची मूंगफली डाल रही हूँ मैं, ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है या आप नहीं डालना चाहते हो तो मत डालिए, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अब मीडियम फ्लेम पर ही इनको पकने देंगे। ये देखिए ये पक चुका है। अब जो चूरा धुल करके रखे थे वो इसमें डालूँगी। पहले ही चूरा धुल के रख दीजिएगा, जिससे चूरा पूरे अच्छे से नरम हो जाएगा। अब इनको मिक्स करेंगे। देखिए मिक्स कर दिया चूरे को। अब इसमें डालेंगे ढेर सारे धनिया के पत्ते। उनको मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए चलाते हुए भूज लेंगे इसको।
फ्लेम मीडियम ही रखिएगा और चार से पाँच मिनट के लिए इसको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए रेडी है हमारा चूरा मटर। बहुत ही टेस्टी और फटाफट से बनने वाली रेसिपी है ये। नाश्ते में आप इसको मॉर्निंग नाश्ते में बना, ब्रेकफास्ट में बना सकते हो। शाम को अगर आपको भूख लगती है तो आप फटाफट से इसको बना सकते हो। सिर्फ़ पाँच सात मिनट में बन के ये रेडी हो जाता है। अब इसको सर्व कर सुपर टेस्टी सिर्फ़ पाँच मिनट में बनने वाला नाश्ता, चूरा मटर यूपी ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा नमकीन।
रेडी है हमारा लेते हैं।
बस ध्यान रखिएगा दोस्तों कि इसमें जो चीनी ज़रूर डालिएगा और जो मैंने मसाला बताया है वो मसाला ज़रूर डालिएगा। और ये सरसों के तेल में ही बनाइएगा जिससे इसका टेस्ट बहुत ही यमी होता है। अगर आप ये रिफाइंड की जगह अगर आप सरसों यूज़ करोगे, सरसों का तेल तो ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। लेकिन अगर आप सरसों का तेल नहीं खाते तो कोई बात नहीं, आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। बस देखिए, रेडी है हमारा चूरा मटर। इसको आप मटर का पोहा भी कह सकते हो, चूरा मटर भी कह सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी होती है। अगर आज की ये वीडियो मेरी आपको पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और खूब सारा इस रेसिपी को शेयर कीजिएगा। अगर आप ऐसी ही रेसिपी और और देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन प्रेस करके ऑल का बटन दबा दीजिए, जिससे मेरे नए वीडियोस के जो नोटिफिकेशन होंगे वो आपको मिल जाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.